कि अपने घर में एकदम सेफ होंगे एकदम सुरक्षित होंगे अपना बहुत सारा ध्यान रख रहे होंगे और सबसे बड़ी बात कि लाइफ के लिए आपने अपने अपने आटिट्यूड को पॉजिटिव बनाए रखा होगा दोस्तों हमारे ये पॉजिटिव आटिट्यूड ये डिसाइड करता है कि जो आज हम सोच रहे हैं उससे हमारा कल जो भविश्य है वो कैसा होने वाला है तो आज अगर हमारे हाथ में हैं और आज अगर हम अच्छा सोच सकते हैं और आज अगर हम कुछ ऐसा प्रयास कर सकते हैं जिससे हमारा आने वाला भविश्य अच्छा हो तो मुझे लगता है कि ये प्रयास जरूर करने चाहिए और ये प्रियास आपके control में है क्योंकि सिर्फ और सिर्फ आपको अपनी सोच पर control करना है क्योंकि ये कहा जाता है कि आज जो आपकी सोच होगी वो कल आपका भविश्य होगा और वो कल दुनिया का भविश्य भी होने वाला है So make sure कि आप अपनी सोच को positive बनाय रखे आज से ही अगर आपको कभी कभी कोई negative thought आ भी जाता है तो उसकी जगह पर एक positive thought लेकर आए उसे replace करें और अपने आपको positive और energized महसूस करें चलिए दोस्तों इसी खुबसूरत सी बात के साथ शुरू करते हैं आज के खुबसूरत से वीडियो को क्योंकि आज की वीडियो के अंदर मैं बात करने बाना हूँ कि किस तरह से मैं अपनी skin को glass skin बना कर रखता हूँ glass skin कुछ भी नहीं होती दोस्तों glass skin सिर्फ एक ऐसी skin होती है जिसमें चमक होती है हमारा color क्या है? हमारा complexion क्या है? उससे फरक नहीं पड़ता है हो सकता है कि हमारा color सामला हो हो सकता है कि हमारा color dark हो हो सकता है कि हमारा color fair हो हमारी skin का color क्या है? उससे ज़्यादा important ये है कि हमारी skin में चमक कितनी है अगर हमारी skin में चमक बहुत ज़्यादा है और अगर skin का complexion सामला भी है तो भी उससे फरक नहीं पड़ता क्योंकि ये सामली स्किन जो बहुत ज़्यादा चमकदार है ये अपने आप ही हमारे confidence को बढ़ा देगी आपको पता होना चाहिए कि foreigners अपनी स्किन को tan करने के लिए सनबात लेते हैं लेकिन tanning नहीं होती लेकिन हम Indians को तो इश्वर ने बहुत ज़्यादा melanin दिया है जिसकी वज़ा से हम अपनी स्किन को होने वाले स्किन cancer की वज़ा से बचा पाते हैं तो बहुत ज़्यादा शुकराना करना चाहिए हमें इश्वर की दी हुई इस चीज़ का हम क्या करते हैं हम सिर्फ रंग के राजनीती में पढ़ जाते हैं जो कि कहीं न कहीं पर बहुत ज़्यादा बुरी है किस तरह से मैं अपनी स्किन को ग्लास स्किन बनाया रखता हूँ ये अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास तक ज़रूर देखें चैनल पर अपलोड होने वाले हर एक वीडियो पर आपका बहुत सारा प्यार आ रहा है उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों जब भी मुझसे पूछा जाता है कि सर आप अपनी स्किन के लिए क्या करते हैं तो बहुत बार मुझे हसी आती है जो कि मैं बाहर से बहुत जादा कुछ नहीं करता हूँ जो कि जैसा कि मैं वीडियो में भी कहता हूँ कि आपके खुबसूर्ती आपके ब्यूटी जो है वो जो आप शरीर के अंदर होते हो वही बाहर दिखाई देती है वही बाहर जलकती है reflect करती है तो इसका मतलब कि आपको अपने शरीर के अंदर बहुत जादा ध्यान देना है अपनी diet, अपनी exercise, अपने supplements, अपना stress, मीन की quality अप क्या सोचते हैं ये चीजें बहुत जादा matter करती हैं कि यही चीजे कुछ हफ्तों या कुछ महीनों के बाद में आपके चहरे पर reflect होने वाली है अगर आप बुरा सोचते हैं अगर आप negative सोचते हैं आप अच्छा खाना नहीं खाते हैं डाइट नहीं लेते अच्छी exercise नहीं करते हैं सोचते हैं कि आपके skin glowing हो जाएगी तो शायद आप किसी नहीं किसी भ्रह्म में है और इस भ्रह्म को अपने दिमाग से निकाल देना बहतर होगा अब बात करते हैं कि वो कौन सा scrub है जो generally मैं use करता हूँ क्योंकि मैं once in a week अपने routine में बाहर से लगाने के लिए एक scrub follow करता हूँ इस scrub को बनाने के लिए मैं 5 चीज़ों का इस्तमाल करता हूँ जो सारी की सारी चीज़ें घर में available है सबसे पहली जो चीज़ दोस्तों मैं लेता हूँ या मैं आपको suggest करता हूँ वो है दही दही के अंदर है lactic acid और यह lactic acid ना सिर्फ हमारी skin पर glow देता है बलकि यह हमारी skin को lightening brightening और tightening effect भी देता है तो बहुत जरूरी है कि अगर हम अपनी skin को light, bright और tight बनाना चाहते है तो हमें दही यहाँ पर जरूर लेना है दही जब भी अपलेते हैं गाढ़ा दही होना चाहिए पानी की मात्रा कम से कम होनी चाहिए क्योंकि जितना ज़ादा गाढ़ा दही होगा उसमें lactic acid भी ज़ादा होगा और उसमें protein content भी ज़ादा होगा जिसकी वज़ा से आप अपनी skin को healthy रख पाओगे नंबर दूसरा जो ingredient दोस्तों मैं लेता हूँ वो इसी दही के अंदर मैं add करता हूँ आधा चमच चीनी चीनी जो है उसके अंदर होता है glycolic acid क्योंकि चीनी बनती है गन्ने के रस से so glycolic acid जो है वो natural एक anti-aging scrub है या anti-aging component है जिसकी वज़ा से हमारे चहरे पर जो dead cells बहुत जमा हो गए है जिनकी वज़ा से चहरे का glow कहीं गुम हो गया है उसको हटाने में हमें मदद मिलती है so आधा चमच जब आप चीनी लेते हो तो यह याद रखो कि आप बहुत ज़ादा मोटे दाने वाली चीनी नहीं लोगे चीनी जो है वो medium आकार वाली होनी चाहिए अगर बहुत ज़ादा मोटे दाने वाली है तो उसे हलका सा कूट करके आप उसके दानों को छोटा कर सकते है number 3 ingredient दोस्तों मैं add करता हूँ को बनाने के लिए वो है coffee coffee powder आप instant coffee भी ले सकते है normal coffee भी ले सकते है normal coffee जो है या instant coffee जो है इन दोनों के अंदर ही nitric oxide gas होती है और यह nitric oxide gas जो है यह हमारी skin में जो pollution की बज़ा से जो dullness आ जाती है या pollution की बज़ा से जो हमारी skin के उपर थोड़ा सा depreciation हो जाता है skin में glow खतम हो जाता है उन सब को वापस regain करने में हमारी मदद करती है तो जो coffee जो है वो बहुत ज़ादा effective है बहुत ज़ादा beneficial है हमारी skin को कुबसूरत बनाने के लिए तो आधा चमच हमने यहाँ पर coffee लिया है number 4 जो ingredient दोस्तों में यहाँ पर लेता हूँ वो है जो भी हम गेहूं का आटा जब छानते हैं तो choker निकलती है उसका छिलका निकलता है कुछ जगा पर उसको भूसी भी कहा जाता है कुछ लगा पर उसको wheat brand भी कहा जाता है ठीक है आप उसका अस्तमाल कीजे अगर आपको वो नहीं मिल रही है क्योंकि आप ready-made आटा लेकर के आते हैं अपने घर में तो आजकल amazon पे इसके powders के packets भी मिले लग गए है ठीक है तो आप उस amazon से भी ले सकते हो हलाकि यह चीज तो हमें हमारे घर में easily मिल जाएगी बट फिर भी नहीं होती कुछ के घर में तो आप ready-made powders आते हैं जिसको हम गेहूं के आटे का चोकर या उसका छिलका बोलते हैं वो आप खरीच सकते हैं आधा चमच हमें वो डालना है क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा नमबर पांच और नमबर लास्ट जो चीज़ दोस्तों हमें इसके अंदर एड़ करनी है वो है लगमक दो चुटकी कस्तूरी हल्दी कस्तूरी हल्दी जो है वो anti-bacterial anti-germicidal और anti-fungal जो infection हो जाते हैं हमारे इसके पे उनको खतम करने का काम करती हैं तो अगर आपके skin में pimples हैं white heads हैं, black heads हैं, papules हैं, cyst हैं, crust हैं तो उनको खतम करने में भी ये healthy powder आपकी बहुत ज़दा help करने वाला है तो यहाँ पर इन पांचों चीज़ों को अच्छे से मिला लीजे और अच्छे से मिला करके अब आपका ये scrub जो homemade है, बिल्कुल बंगर के तयार है इसे चहरे को गीला करने के बाद चहरे पर अच्छे से apply कीजे एक pack की तरह और 10 से 15 मिनिट के लिए सूखने दीजे 10 से 15 मिनिट के बाद अपने उंगलियों को थोड़ा सा गीला कीजे और इसी pack के ओपर बहुत चोटे-चोटे circles बनाते हुए massage कीजे, आप देखेंगे कि जो pack अब पूरा dry हो चुका था, आपके fingers गीली लगते ही, वो वापस से moist हो रहा है और आपकी skin के उपर rubbing effect create करके, skin में जमा हुए जितने dead cells है, उन्हें साल से उपर का कोई भी effect इसे बहुत easily follow कर सकता है, तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आज का वीडियो content आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आ है तो एक like का बटन दबा करके हमें motivation ज़रूर दीजेगा, massage करने के बाद आपको 10 मिनट बाद इसे अच्छे से wipe off कर लेना है, wash कर लेना है, और आपकी skin एकदम चमकती हुए आपके सामने आपको दिखाई देगी, दोस्तों अब जाते जाते हैं आपके कुछ सवाल, हम इसे कितने दिनों में कर सकते हैं, तो ideally किसके अंदर जो दही है, वो खटा हो जाता है, फर्मेंट हो जाता है, तो आप इसे बना कर नहीं रख सकते हैं, आप इसे जब भी लगा रहे हैं, फ्रेश लगाएं तो आपके लिए जादा बहतर होगा, दोस्तों मैं अमीद करता हूँ फेस्बुक एंस्टाग्राइम पर था हमें फॉलो जरूर कीजेगा, ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहें, आपका प्यार, आप हमें ऐसे ही देते रहेंगे, इस ही आशा के साथ आप चल विदा लेता, आपका नॉलेज परिन Dr. Manoj, thank you so much, bye bye, love you all.